नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हिमाचल प्रदेश में हुई क्लर्क की परीक्षा, जिसका पोस्ट कोड था 803, उसके बारे में। उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे एच पी जी के से रिलेटेड, उनको हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हिंदी वाला जो पोर्शन है वो भी हम इस लेक्चर में देखेंगे और इसके बाद हम जो अन्य दूसरे पार्ट हैं उनको भी आपके बीच में लेके आएंगे। तो आप बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। पहला प्रश्न है देखिए, मंडी में ब्यास नदी के ऊपर विक्टोरिया ब्रिज किस शासक ने बनवाया था? तो इसका जो सही उत्तर था देखिए ये था विजय सेन, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर था। धामी गोलीकांड किस वर्ष हुआ? तो धामी गोलीकांड जो हुआ देखिए 1939 में। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश शाला शिक्षा मंडल कब स्थापित हुआ? तो ये हुआ था 1969 में, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, महात्मा गांधी कितनी बार शिमला गए थे? तो दोस्तों इसका एग्जैक्ट उत्तर मालूम नहीं है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ये थे देखिए न्यायाधीश एम एच बेग, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये है आपका शिल्ली। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या सात, पर्वती थ्री जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी इनमें से कौन सी है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प number C, N H F C, N H P C. Himachal Pradesh में किस स्थान पर सी पी आर आई स्थित है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, कुफरी। अगला प्रश्न है देखिए, पहाड़ी चित्रकला पुस्तक लिखी गई है। तो पहाड़ी चित्रकला जो पुस्तक लिखी गई है देखिए इसके जो रचयिता हैं किशोरी लाल वैद्य के द्वारा, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या दस है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले के लोगों द्वारा जातरू कयांग लोक नृत्य किया जाता है? तो यह है विकल्प नंबर बी, किन्नौर। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या ग्यारह, हिमाचल प्रदेश के किस जगह में माहूनाग मेला मनाया जाता है? तो माहूनाग जो मेला है ये आपका करसोग, जिला मंडी, ठीक है। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर ब्रजेश्वरी मंदिर स्थित है? तो ब्रजेश्वरी जो मंदिर है देखिए यह है कांगड़ा में। अगला प्रश्न है देखिए, what is ki in HP, Himachal Pradesh में की क्या है? तो की जो है देखिए ये आपका मठ है, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। इसके बाद जो अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या चौदह, इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, निम्नलिखित वर्णाक्षरों में कौन सा अक्षर जी और एस के एकदम मध्य में है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए, एम, ठीक है। इसके तुरंत बाद दोस्तों अब हम देख, देखते हैं प्रश्न संख्या 59 से लेकर के जो प्रश्न पूछे गए थे हिंदी के, उनको हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए 59 जो प्रश्न है ये कहता है कि शुद्ध शब्द चुनिए। तो सबसे पहले परिवर्तन है तो देखिए, तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर ए। फिर 60 जो प्रश्न है देखिए इसका है सांसारिक, मतलब विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। और 61 का देखिए उत्थान, विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। और समसामयिक विकल्प नंबर डी सही होगा। अगला जो प्रश्न है देखिए नियुक्ति, तो नियुक्ति में आपका जो सही उत्तर है वो है विकल्प नंबर ए।
अगला प्रश्न है देखिए, निर्देश दिए गए हैं इसमें कि चौंसठ से लेकर के अड़सठ तक के जो सही अर्थ आपने चुनने हैं कि इनका सही अर्थ कौन है, जो पारिभाषिक शब्द पूछे गए थे। मैनिफेस्टो इसका मतलब है आपका घोषणा पत्र, प्रिजिड्यूस इसका मतलब है आपका पक्षपात, जबकि लेजर का मतलब होता है बही खाता। तो विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 67 है देखिए, रेजोल्यूशन, रेजोल्यूशन का मतलब होता है आपका संकल्प, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। 68 है देखिए, असेंबली, असेंबली का मतलब है सभा। प्रश्न संख्या 69 से लेकर के 73 तक जो है आपको विलोम शब्द छांटने थे, तो उदंड का होगा आपका विनीत, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। और 70 का प्रश्न है, प्रश्न है देखिए कर्कश, तो कर्कश का विलोम है मधुर। हालांकि कुछ लोग इसको कोमल भी कह सकते हैं, लेकिन मधुर जो है इसका ज़्यादा सही उत्तर होगा। निर्मल है, देखिए निर्मल का जो सही उत्तर विलोम होगा वो होगा मलिन, जबकि विधवा का मतलब है सधवा, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। हस्त, हस्त का मतलब है हाथ और इसका जो विलोम होगा देखिए पाद का मतलब पांव, ठीक है। भवन का संधि विच्छेद है भो जमा अन, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। प्रेमातुर में समास है, तो देखिए प्रेमातुर में जो समास है संप्रदान तत्पुरुष समास, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, भार का विशेषण क्या है, तो भार का जो विशेषण होगा भारी, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। सीमा में उपसर्ग क्या है, तो सीमा में जो होगा उपसर्ग सी, ठीक है। चींटी के पर जमना, तो चींटी के पर जमना मुहावरे का जो सही अर्थ है देखिए ये है विनाश के लक्षण, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए। इसके तुरंत बाद अब हम फिर से एच पी जी के वाला जो पोर्शन आगे पूछा गया था वो है प्रश्न संख्या एक सौ उनसठ से लेकर के, तो अब हम उनको देख लेते हैं। बाकी के जो प्रश्न बचते हैं उनको हम आगे आने वाली वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न संख्या 159 है, हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्र फल क्या है, तो यह पचपन हजार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, ठीक है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। 160 है देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश का जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर है, तो ये 123। अगला प्रश्न है देखिए, हिमाचल प्रदेश में मतदाताओं की अधिकतम संख्या किस जिले में है, तो इसका एग्जैक्ट उत्तर मालूम नहीं दोस्तों, कांगड़ा इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मणिकर्ण गर्म पानी का स्रोत स्थित है, तो यह आपका कुल्लू जिले में। प्रश्न संख्या 163 है देखिए, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चौंतरा घाटी स्थित है, तो चौंतरा आपके मंडी में है। प्रश्न संख्या 164 है, द लेडी ऑफ केलोंग एक है, तो ये है आपका ग्लेशियर, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। ब्यास नदी का संस्कृत नाम बिपाशा है, विकल्प नंबर बी सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में उनामसी झील स्थित है, तो उनामसी जो झील है देखिए ये आपके लाहौल स्पीति में, 166 सही उत्तर बी ऑप्शन होगा। कल्पा का पुराना नाम तो इनमें से ए सही है। नेक्स्ट देखिए, कौन महर्षि के नाम से प्रसिद्ध है? तो महर्षि के नाम से जो प्रसिद्ध है दोस्तों, इसका भी एग्जैक्ट उत्तर मालूम नहीं है। प्रश्न संख्या उसके बाद हम देख लेते हैं, सिरमौर रियासत की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी सुबंश प्रकाश ने। विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आगे आगे के जो पार्ट्स हैं उनको भी हम आपके बीच में जल्द लेकर आएंगे। शुक्रिया, जय हिंद।